मेरी प्यारी सिब्बू, मुझे पता है कि हमें मिले बहुत टाइम हो गया है, लेकिन खुशी की बात ये है कि मेरी छुटी पास हो गई है, और मैं अगले ही अफते गर आ रहा हूँ, मा और पापाजी को मेरा बहुत सारा प्यार देना, जल्दी ही मिलते हैं, तुम्हारा रच तुम्हारा रचित जाहे जान मेरी रहे न रहे ओ मेरी जुमी में है पूब मेरी मेरी नस नस में तेरा इश्व बहे पीकाना पड़े कभी रंग तेरा जिसमों से निकल के खून कहे तेरी मिट्टी में मिल जावा गुल बन के मैं खिल जावा इतनी सी है दुल की आरजू तेरी नतियों में बहजावा तेर खेतों में लहरावा इतनी सी है दुल की आरजू अरे क्या हुआ तु रोक इसलिए रही है अरे कुछ नहीं होता देश के लिए एक छोटा सा बलीदानी तो दिया है प्रोमत अच्छा यह बता ममी पापा का है उनसे मिलना है मुझे एक बार प्रोमत तु ठीक है हुमेमिन का पैर खराब हो गया और जैन जैन और बेटा कैसा है अब तु पापा अब तो थोड़ा अच्छा महसूस कर रहा हूं बेटा आगे का क्या सोचा है क्योंकि पैंसिन में तो हम क्या ही घर का गुजारा कर पाएंगे हाँ पापा मैं भी न इसी चीज के बारे में सोच रहा था और मैंने डिसाइड किया है कि मैं गाउं में रहके खेती करूंगा खेती? पर बेटा खेती क्यों? क्यों नहीं पापा, मैं खेती क्यों नहीं करूंगा मेरा होसला कम थोड़ी ना हुआ अभी और पापा देश की सेवा तो हम करते ही रहेंगे पहले बोर्डर पे जवान बनके अब यहां रहके किसान बनके और वैसे भी पापा टेकनलोजी आज की टाइम में बहुत आगे बढ़ गई है वो बैल और हाथ वाला जबाना नहीं रहे आब अब मशीनों से सब पोसिबल है ट्रेक्टर है, फर्टिलाइजर्स के लिए मशीन है क्रोपिंग के लिए मशीन है हर चीज मशीन से हो जाती है आज के टाइम पर बेटा तेरी वो बात तो सही है पर तु जानता है ग्याहूं, बाजरा, सरसों ये उगाने में कितना करजा हो जाता है किसान पर खाद, पानी, बिजली, डवाईयां कितनी मेंगी पढ़ती है कुल में लाके कुछ हाथ पले नहीं पढ़ता है इन फसलों में हमें कोई बात नहीं पापा अब कोई चीज सोची है ना तो उसको पूरा करेंगे भी अब चए मैनत लगे, चए पैसा लगे हम अपनी तरफ से तो पूरा करेंगे ना उसको और जरूरी थोड़ी ना है पापा कि हम गे उँबाजरा उगाएं हम मेंगी फसल भी उगा सकते हैं जैसे मश्रूम, कैश क्रोप्स, सैफरोन काफी चीजे हैं जो हम उगा सकते हैं उनमें बचत भी अच्छी है, कमाई भी अच्छी है बेटा तेरा होसला देखका तो बहुत बढ़ी अलग रहा है तो जो करागा न वो अच्छा ही करेगा हम तेरे साथ हैं, पूरा साथ देंगे तेरा हा मम्मी, हम अपनी तरफ से तो पूरी मैनत करेंगे और बाकी भगवान की मरजी बेटा हम दोन्यों का अशिरवाद तेरे साथ है और भगवान तो पूरा बरोसा है कि तेरे को खूब कामियाभी मिले मेरे को तो इतनी चिंता हो रही है चोरे की पहले इतनी परिशानी में चल रहा है यह कैसे संबालेगा सारा काम, कैसे कर पाएगा यह अरे हमारा बहादूर बेटा है, छोटे मोटे कठिनाईयों से डरने वाला नहीं है वो, बेफिकर रहो ममी, पापा, वो गाओ जाने के लिए त्यार हो रहे हैं, तो मैं क्या सूच रही थी कि मैं भी उनके साथ चरी जाओं, अगर आप लोग करो तो अरे बेटा, यह पूछने वाली कौन सी बात है, यह तो बहुत अच्छा सोचा तुने, तो जा उसके साथ हमें भी चिंता नहीं रहेगी उसकी हाँ, इस जिए मैं पहले से ही रैडी हो गई और वैसे भी, मैं उनकी जीवन संगनी हूँ सिचुएशन चाहे कैसी भी हो, मैं उनको अकेला तो नहीं छोड़ सकती ना मेरा तो फ़र्ज है उनके साथ हमेशा रहना, चाहे एक अच्छा वक्त तो चाहे बुरा अरे, किती अच्छी बाव, किनी अच्छा सोचती है अरे, मम्मी, पापा, मैं जा रहा हूँ काम स्टार्ट करने, तो मुझे अपना आशिरवाद दो अरे, रुक बेटा, बहु भी जाएगी तरे साथ अरे, लेकिन ये जा के क्या करेगी साथ में, मैं अकेला सब संभाल लूँगा, आप क्यों परिशान हो रहे हो अरे, बेटा, वहाँ पर तो अकेला कैसे कर लेगा, तेरा खाना बनाना, तेरी देखवाल करना, तेरे काम में हाथ बटाएगी है, साथ लेके जाए इसको ठीक है तो, बेज दो चले रचित, तुम्हें ये ढाबा याद है? हाँ, बिल्कुल याद है, और वो हसीन लम्हावी याद है, जहां मैंने तुम्हें पहली बार देखा था वे, क्या कर रहा है इदर, तुम्हें खड़े रहने के पैसे देता हूँ, काम करने के ना, तो काम कर बिटा, याँ, क्या हुआ अब, बूख लगी है, चल मैं तेरे को ना किसी अच्छी जगा खाना खिला के लाता हूँ, ठीक है अरे भाई साब, यह क्या अरकत आपकी, यह कैसे पेशार हो यार, तुम्हें एक छोटे बच्चे से, इंस्यानी तनाम की चीजी नियागे तुम्हारे अंदर हाँ भाईया, एक तो आप छोटे बच्चे से काम करा रहे हो, उपड से इतना गलत बेहेवियर पर यार मैंने इसको इस डाबे वाले से बचा तो लिया, लेकिन खाना वाना खिलाने के बाद मैं इसको ले के कहा जाओंगा चल कोई नहीं बेटा, तुम मेरे साथ चले अरे, आप चिंता क्यों कर रहे हो, मैं केंजियो में काम करती हूँ, और मेरे तो काम ही ही है, ऐसे बच्चे की हेल्प करना तो आप बिल्कुल परेशान मतो, आप मेरे साथ चलो विष्टा, तिरे को नहीं पर आप कोई परेशान नहीं करेगा, यहां पर तु बहुत खुछ रहेगा, ना तिरे कोई तकलीष देगा, ना तिरे से कोई काम करवाएगा, तिरे को किसी टाइप की कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है? बहुत अच्छ हो, तेंक यूू। चलो अब इसको ना अंदर लेके चलते हैं और मैं बीच बीच में आऊंगा टाइम टू टाइम और देखता रहोंगा कि इसकी पड़ाई लिखाई और इसका रहें सेन कैसा चल रहा है काश आपके जैसे सभी लोग हो जाएं जो इन मासुम बच्चों के बारे में सोचें और इनकी मदद करें अरे तुम्हें पता नहीं क्या प्लेट एक चैरिटी केमपेंडरन कर रहा है अमारे इंडिया में जिसमें जितने लोग इस थीम को डाउनलोड करके लगाएंगे हमारे गणतंतर दिवस पर उतने बराबर पैसे उन एंजियोज को जाएंगे जो ऐसे गरीब बच्चों की शिक्षा खाना और एक अच्छी जिंदगी बनाने में मदद करते हैं आरे वाह मैं पिस कैम्पियन में पार्टिस्पेड करूँ आरे वाह तुम्हारे पास भी यह रिंग जैसे की फ्लोटिंग प्लेयर बैक ग्रांड प्ले एक्सेटरा अरे वाह यह तो बहुत अच्छा है प्लेट से अपने देश की सिवा में भी हिस्सेदार बनो और प्लेट यूज करके अपने म्यूजिक फीचर को भी एंजॉई करो और अगर आप सब चाहो ना तो आप भी बच्चों के बहुत कर सकते हैं मेरी तरह क्योंकि ये भी एक देश बगती है वैसे आप से मिलके बहुत अच्छा लगा मुझे भी चलो फिर चलता हूं फिर कभी हुआ तो जरूर मिलेंगे जरूर वो हसीन पल मैं कैसे बूल सकता हूं चले हम हाँ चलो अरे भाई साब इस बार की रभी की फसल बहुत मस्त हुई है बिलकुल एक नंबर अगर आप देखोगे ना तो आप देखते रहा जाओगे ब्रीया मैंना बड़ी होकर एक आर्गम अफिसर बनूंगी मैंने पूरी तियारी कर लिए और आप क्या बनोगे मैं में तो बड़ा होकर किसान बनोगा रे खेती में बहुत इंट्रस्ट है अब इस अब क्या पकॉस कर रहे ही खड़े हो क्या पकॉस कर रहे हैं तो और ओर में जाना है पढ़़ाई में जाना है पढ़ाई ना नगिए और तू क्यों कररा है किसानने का अधा आ प्र आपने पाप की हालत है किसान बनना है से एक सान बनना और कुछ काम में ध्धान नहीं तेरा चलो मैं थोड़ी देर में आपको फोन करता हूँ और काम करना कुछ नोगरी करें, सरकारी नोगरी त्यारी करो अरे भाई साब, यहां हो, क्या दिक्कत होगी यहां हो, एक बार, यहां हो चल क्या परेशानी होगी भाई साब, क्यों मार रहे हो बच्चों को तो देख भाई, इंको समझा समझा के पागल हो गया, इंको समझ में आती मेरी बास अरे, अरे, अब मार किसलिए रहे हो, बात बताओ के बात क्या हुई है भाईया, मैं बढ़े होकर आपके जैसी आर्मी ओफिसर बनना चाहते हूँ, जैसे आप थे बढ़े होगे किसान मनना चाता हूँ, बिल्कुल आपकी तरह, जैसे कि आप हो अभी फिर बोए किसान मनना जाता हूँ खेती फिर क्या करें चेटी में रहे हैं और तू भष्ण बाइसाब में जाकर क्या निखाल लेना एह किसीने कुछren अरे तो इस में परोबलम किया है ऐगर वो खेती करना चाहता है तो उसको खेती करने दो और अगर वो आर्मी में जाना चाहती है तो इसको आर्मी में जाने दो और कौन देश की सुरक्षा करेगा, तो मेरे को तिन लगता है, ऐसे आप लोग खुछ रह पाओगे, पर भाई साब, भाई साब अगर आप इसको पढ़ाई कराना चाते हो, तो एगरी कल्चर की स्टड़ी कराओ, एगरी कल्चर की स्टड़ी करेगा, तो अच्छे से खेती सी एक अच्छा और समझदार किसान बनेगा फिर ये आपके घर में भी पैसा आएगा और आपका बेटा देश की भी सेवा करेगा और अगर आपकी बेटी आर्मी में जाना चाहती है तो उसमें भी कोई प्रोब्लम नहीं है जब आर्मी में जाएगी ना और बोर्डर पे जब द इसकी सेवा नहीं कर सकती अरे भाई साब आप ये देखो कि आपके घर में जवान और किसान दोनों एक साथ है इससे बड़े सो बाग्य की बात और क्या होगी और हमारी बेटी है क्या बेटों से कम है क्या हर चीज में आ गया है आर्मी में जाने दो उसे और इसे खेती करने दो आपने वो तो सुनाई है ना जय जवान जय किसान चलो भाई जैसे तुम्हारी मर्जी करो राशिरवादे तुमर्दाथ हैंक्यू भीया खूब तरक्की करो करो आपके साथ कुछ दिसकूस करने आपके साथ दिखाओ यहाओ देखना तेजिए भी कोन एक बर यहाओ यहाओ सर आपसे कोई मिलने आया है हाँ तो बुलाओ कोन है देखो ओके स्वस्रिकार पाजी पेचाना अरे आप तो शायद वही हो ना जो खेत में काम करते थे खेती तो भाई सब मैं आज भी करता हूँ परकेला नहीं मेरा बेटा है मेरे साथ अरे क्या बात है यह आपका बेटा यह तो वही है जो किसान बनने की बाते करता था और यह आपकी लड़की यह आर्मी में जाना चाती थी अरे क्या बात है ये तो कमाल कर दिया कैसा लग रहा है वेट आपको अब बस भी आप से इंस्पार हो के आज में एक डिजिटल किसान बन चुका हूँ और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि मैंने जो प्रोफेशन चुना आज में उसमें कामयाद हूँ और लेडी सोलजर आपको कैसा लग रहा है आर्मी जोइन करके? भया मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि जो मेरा आर्मी में जाने का ड्रीम था वो पूरा हो गया और मैं आज आर्मी में जाकर अपने देश की सेवा कर दी हूँ और मुझे इस चीज पर बहुत देल रहा है चलो भाई साब अब आप बताओ आपको कैसा लग रहा है आपका लड़का ये कितना अच्छा किसान बन गया है आपकी बेटी आर्मी में ये कितने अच्छे लेवल पे है आप बताओ मुझे मेरे पैर जमीर पे निफटते आपको पता है मेरे एक लड़के ने पूरे जिले में मेरा नाम करती है और मेरी लड़की जब ये जाती है ना बोर्डर पे पूरे गाओं में ना मैं अकेला ऐसे सिना चोड़ा करके भूनता हूँ देखा भाई साब मैंने तो आपको पहले ही बोला था आप कितने किसमत वाले हो कि आपके घर में एक किसान भी है और एक जवान भी है और दोनों मिलके देश की सुरक्षा भी कर रहे हैं और देश की सेवा भी कर रहे हैं मैं आपकी फिलिंग बड़े अच्छे से समझ सकता हूँ इस टाइम आपको कितना प्राउड और कितना अच्छा लग रहा होगा और ये सब हुआ है आपकी वेज़े से अगर आप उस दिन इनको इंस्पैर नहीं करते मेरी आखे नहीं कोलते तो आज ना ये आर्मी में होती ना ये एक ना बड़ा किसान होता ये तो देखो भाई साब होना ही था आपके बच्चों ने मैनत भी तो इतनी किये ये मुकाम इतनी आसानी से थोड़ी ना आसिल कर लेता है कोई और मुझे बहुत गर मैसूस होता है कि मेरे घर में किसान भी है और जवान भी है और आप सही गह रहे थे बेटी है ना बेटों से कम नहीं होती मैंने आपको उस दिन भी बोला था और आज भी बोल रहा हूँ जय जवान जय किसान ठीके पाजी चलते हैं और हमारे लाइक को सेवा हो तो मिज़े बताएगा जी जरूर आपके लाइक कोई काम होगा तो आपको जरूर याद करेंगे जय हिंद जय हिंद पर मात्मा की दया है सब कुछ इतना अच्छा हो रहा है बस अब तो एक इच्छा रहगी मनकी वो क्या? की एक पोत्ता और आजाए उसे बैठे़ बैठे खिला ले बढ़ा पे मान और क्या है बस ये इच्छा है अब तो क्या बात है बिटा बड़ी मुस्करा रही ہے है अब इदर है चाही है जा व qui we lose brain मुशक्रा हारिया ममी आप देखो ना अब सो कुछ कितना सभी चल रहा है सब कुछ कितना अफ्छा हो गया एक टाइम पर ऑख अ-इसा लगता था कि सब कुछ खतीम हो जायगा सब कुछ खिराब हो गया पर देखो इन्होंने सब को समाल लिया हम लोग कितने खुश हैं अब बेटा मुझे भोले वावा पर यकीन था कि मेरे बेटे की मेहनत जरूर सफल होगी इसलिए तो कहते हैं भोले की फोज करेगी मौल यह बात तो सही है देखो हमारे बेटे ने कितना संगर्स किया रहा पहले बोर्डर पर रहके तो देश की सेवा कर रहा है इसलिए तो कहते हैं जै जवान जै किसान तो नारा अगर आप लगाएं तो वही असली नारा है आज देश की दरूरत के मताबिर जै जवान जै किसान जै जै जवान जै किसान जै किसान जरूर लिखना जै रचित रोजा प्लेट के इस नोबल कोज को सपोर्ट करता हूँ और आशा करता हूँ कि आप सब लोग मेरी इस थीम को डाउनलोड करके गरीब बच्चों की शिक्षा और उनको अच्छी जिंदगी देने में हम सब की मदद करोगे इस नए साल इस गनतंतर दिवस पर आओ एक अच्छे सोशल कोज के लिए सपोर्ट करे और अपने भारती होने पर गर्व करे वन्दे मात्रम लो मैं तो लगा भी ली तुम्हारी धीम हरे